हम लोग अब बात करने वाले हैं z-index के बारे में। बेसिकली z-index एक प्रॉपर्टी है जो कि हम लोग CSS में इस्तेमाल करते हैं। तो हम लोग इसे एक्सप्लोर करेंगे, देखेंगे कि ये प्रॉपर्टी क्या है, इसकी मदद से हम लोग क्या कर सकते हैं, राइट। तो चलते हैं, आगे बढ़ते हैं और z-index को एक्सप्लोर करते हैं। तो आप लोग अगर CSS से z-index को जानते हो तो बहुत अच्छी बात है, हम लोगों को यहाँ पर काफी ज्यादा हेल्प होने वाली है। बट अगर आप लोग नहीं भी जानते तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि हम लोग यहाँ पर शॉर्ट में डिस्कस करने वाले हैं इस चीज को। तो यहाँ पर आप लोग पोजीशन प्रॉपर्टी के बारे में तो जानते होंगे, ठीक है। पोजीशन होती है अलग-अलग हमारे पास, एब्सोल्यूट होती है, रिलेटिव होती है, स्टैटिक होती है जो कि बाय डिफॉल्ट होती है, उसके बाद में फिक्स्ड होती है, स्टिकी होती है, राइट। तो ये हमारे पास अलग-अलग पोजीशन की वैल्यूज है, ठीक है, हमारे एलिमेंट्स के लिए। तो अगर हमारे पास कोई पोजीशनड एलिमेंट है, जब मैं पोजीशनड एलिमेंट की बात करता हूं then I am talking about element with position other than static, ठीक है। मतलब अगर आपने कोई भी पोजीशन रखी हुई है एलिमेंट की अदर देन स्टैटिक, तो आप लोग यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हो z-index property का। तो अब ये z-index करने क्या वाला है? z-index बेसिकली ये देखेगा कि अगर आपके एलिमेंट्स एक के ऊपर एक आकर के बैठ रहे हैं, या फिर अगर आपके एलिमेंट्स किसी भी तरह से स्टैक करते हैं, तो उस स्टैक में सबसे ऊपर कौन रहने वाला है, किसकी प्रायोरिटी रहने वाली है, ये z-index करता है डिसाइड, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, आप लोग देख सकते हो, पढ़ सकते हो, Z index play an important part in how our components overlay and interact with each other, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो z-index को कुछ वैल्यूज दी गई है। बेसिकली ये पोजीशनड एलिमेंट्स पर ही काम करने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो several bootstrap components utilize Z index. ये इसकी मदद से आप लोग देखो कौन कौन से एलिमेंट्स है जिसको आप लोग कंट्रोल कर सकते हो। नेविगेशन है, टूल टिप्स है, पॉप ओवर्स है, मोडाल्स है, राइट। उसके बाद में आपको ऑफ कैनवास मिल जाएंगे, ड्रॉप डाउन्स मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर इनकी वैल्यू जो रखी गई है ये 1000, 1020, 1030, 1040, तो ये वैल्यूज ऐसी रखी गई है ताकि इनमें कॉन्फ्लिक्ट्स ना हो, राइट। क्योंकि मैंने आपको बोला ना एक के ऊपर एक आने वाले हैं, मतलब स्टैक होने वाले हैं, तो उस स्टैक में ऊपर कौन आने वाला है ये डिसाइड करना है हम लोगों को, राइट। तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, इन वैल्यूज के साथ में छेड़खानी नहीं करेंगे। देखो उन्होंने भी बोला है कि we don't encourage customization of these values, right. क्योंकि आप अगर एक चेंज करोगे तो उसको आपको सबको भी चेंज करना पड़ सकता है, राइट। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो उन्होंने जो वैल्यूज रखी है ये हायर वैल्यू स्टार्ट होती है एक आर्बिट्ररी नंबर से और ये इतनी ज्यादा होती है और उनमें डिफरेंस जो होता है वो कुछ ऐसा होता है कि जिस तरह कॉन्फ्लिक्ट्स ना हो, राइट। सिंपल सी बात है। और यहाँ पर आप लोगों को टूल टिप्स के लिए, पॉप ओवर्स के लिए, नैव बार के लिए, ड्रॉप डाउन्स के लिए, मॉडल्स के लिए, ऑफ कैनवास के लिए आप लोगों को बड़े आराम से ये बिहेवियर देखने को मिल जाएगा कि कौन ऊपर आएगा, राइट। सिंपल सी बात है। तो अब हम लोग क्या कर लेंगे, चलते हैं और इम्प्लीमेंट करके देखते हैं इस चीज को। बट इससे पहले कि हम लोग आगे बढ़े, मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं कि Z index जिसका सबसे ज्यादा होगा वो सबसे ज्यादा ऊपर रहेगा, और जिसका Z index सबसे कम रहेगा या निगेटिव रहेगा, जो भी रहेगा, वो नीचे डिस्प्ले होगा उतना ही। मतलब ये प्रायोरिटीज डिसाइड करता है, जिसका Z index सबसे ज्यादा वो सबसे ऊपर, राइट, इट्स लाइक दैट। तो यहाँ पर ये सारी चीजें होती है। अब चलते हैं और इम्प्लीमेंटेशन पे ध्यान देते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये layout dot H T M L open कर लिया है और साथ ही साथ में ओपन किया है ब्राउजर, ताकि हम लोग हैंड इन हैंड देख सके क्या चीजें चल रही है। तो अब देखो, सबसे पहले मैं क्या करूंगा, एक ना मोडाल ले लूंगा यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि देखो हम लोगों के पास कुछ पोजीशन elements है, जैसे मोडाल है, ड्रॉप डाउन है, टूल टिप्स है, ठीक है, पॉपओवर्स है, तो हम लोग उसमें से कोई भी ले सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो मैं काम करता हूँ, मोडाल लेकर के आता हूँ। तो मोडाल लेने के लिए मुझे ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ेगा, यहाँ जाना पड़ेगा और सर्च करना पड़ेगा मोडाल, ठीक है। ले लूंगा मैं, मैंने क्या सर्च कर दिया था, बहरहाल आ चुका है, ठीक है। तो ये मोडाल हम लोग ले लेंगे यहाँ से, ठीक है, ये ले लूंगा मैं। ये पूरा जो हम लोग कोड है इसको कॉपी कर लेंगे, ठीक है। ये कर लिया कॉपी और यहाँ पे आकर के हम लोग कर देंगे इसको पेस्ट, ठीक है। जैसे यहाँ पे आएंगे, ये हमारे पास ये बटन जो है आ चुका है, ठीक है। यहाँ पर हमें दिख रहा है मोडाल हमारा, ठीक है। अब यहाँ पे कहीं भी बार क्लिक कर दिया तो ये मोडाल चला गया। अगर आप स्टैटिक बैकड्रॉप लगाना चाहते हो तो ये मोडाल यहाँ पर है, ठीक है, सिंपल है ना। तो ये भी आप लोग चूज कर सकते हो, ये भी कर सकते हो, बट समझाने के लिए हम लोग इसी मॉडल को रहने देंगे। और मैं लेके आ जाऊंगा ड्रॉप डाउन को, ठीक है। तो ड्रॉप डाउन को लाने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे ड्रॉप डाउन सर्च करना पड़ेगा, नहीं तो आप लोग कंपोनेंट्स में जा करके भी ला सकते हो। देखो यहाँ पे कंपोनेंट्स में आपको ड्रॉप डाउन भी मिल जाएगा और मॉडल भी मिल जाएगा, राइट। बट हम लोग सर्च करके फटाफट ले लेंगे चीज़ों को, क्योंकि हम लोग जानते हैं, राइट, हम लोग जानते हैं चीज़ों को। और मैं कौन सा लेने वाला हूँ यहाँ पे ड्रॉप डाउन, मैं वो लूंगा जो बाहर क्लिक करने पे बंद नहीं होता, ठीक है। वो है यहाँ पर हमारे पास नीचे, आते हैं नीचे और नीचे आएंगे हम लोग और आ, मिल गया, ठीक है, ये वाला है वो। ये देखो मैं बाहर क्लिक करूंगा, कहीं भी कहीं भी क्लिक कर रहा हूँ, देखो नहीं आ रहा है, नहीं जा रहा है वो, राइट। सिर्फ इसी पे क्लिक करूंगा तो जाएगा, या फिर किसी मेनू पे क्लिक कर दूंगा तो चला जाएगा, राइट। तो हम लोग ये ले लेते हैं क्लिकेबल आउटसाइड वाला। तो ये यहाँ से मैंने इतना कोड कॉपी कर लेना है और यहाँ पर पेस्ट कर देना है, ठीक है, यहाँ पर, ओके। अब ठीक है, तो यहाँ पर आते हैं हम लोग, देखो ये क्लिकेबल आउटसाइड वाला ये है, और ये जैसे मैंने मोडाल कर लिया, ये देखो अब हो क्या रहा है, देखो मोडाल जो है वो उस ड्रॉप डाउन के ऊपर है। आप अगर देखोगे या तो ड्रॉप डाउन है क्या, है बिल्कुल है, ड्रॉप डाउन मेनू यहाँ पर मुझे नजर आ रहा है, बट द थिंग इज कि ये जो मोडाल है ये मेरे ड्रॉप डाउन के ऊपर आ रहा है। क्या आप लोग इसका रीजन मुझे बता सकते हो कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों ड्रॉप डाउन के ऊपर आकर के मोडाल बैठ रहा है? This is because of Z index. Straight forward सी चीज है कि मोडल का Z index वैल्यू जो है वो ड्रॉप डाउन के Z index वैल्यू से ज्यादा है। आप लोग अगर वेरीफाई करना चाहो तो जरूर कर सकते हो, you are welcome here, एंड आप लोग ये बड़े आसानी से कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ जाना है आप लोगों को, ठीक है, यहाँ पे जाना है और लेआउट में हम लोगों को बेसिकली सर्च करना है। तो मैं यहाँ पर सिंपली सर्च कर दूंगा z-index, ठीक है। z-index से हम लोग आएंगे, यहाँ पर ये देख सकते हो आप लोग मोडाल का z-index वैल्यू क्या है 1055 और ड्रॉप डाउन का देखो 1000 है, राइट। दैट्स वाई आपका जो ड्रॉप डाउन है वो नीचे है क्योंकि उसकी प्रायोरिटी कम है, और आपका मोडाल जो ऊपर है क्योंकि उसकी प्रायोरिटी ज्यादा है। And that's obvious thing, right, जो हमने देखा वही है ये। तो हम लोग क्या करेंगे, जरा इसकी वैल्यू को ना अल्टर करके देखेंगे। अब यहाँ पे देखो मैं क्या करूंगा, ये, ये भी लॉन्च कर दूंगा, ठीक है, ड्रॉप डाउन, और बाहर कहीं भी क्लिक करूंगा तो ड्रॉप डाउन जाने नहीं वाला, और ये लाइव डेमो भी लॉन्च कर देता हूँ। अब मैं क्या करूंगा, जरा इंस्पेक्ट कर देता हूँ, ठीक है, इंस्पेक्ट एलिमेंट करेंगे हम लोग, या फिर आप लोग एफ ट्वेल्व दबा करके भी या जो भी शॉर्टकट है वो आप लोग यूज कर सकते हो, ठीक है। मैं इसको यहाँ पर ले लेता हूँ जरा। अब देखते हैं हम लोग जरा ये जो हमारा मोडाल है ना यहाँ पे, ठीक है, इसका ये हम लोग देखते हैं, ठीक है। ये देखो यहाँ पर z-index जो वैल्यू है वो है 1055, राइट। दैट्स वाई हमारा जो मोडाल है वो ऊपर बैठा हुआ है। अब मैं जरा ढूंढता हूं हमारे इस ड्रॉप डाउन को, ठीक है, ड्रॉप डाउन को ढूंढेंगे हम लोग। और ये ड्रॉप डाउन कहाँ गया भैया, ये ड्रॉप डाउन इसके अंदर लग रहा है, ओके, यहाँ पर ड्रॉप डाउन मेनू है, ये देखो ये ड्रॉप डाउन मेनू हमें नजर आ रहा है, राइट। और इसका z-index आप लोग देख सकते हो 1000 है, राइट। तो अगर मैं इसका z-index जो है वो अगर ज्यादा रखूं, ठीक है, मैं इसका z-index अगर ज्यादा रखूं, कहाँ गया z-index इसका, ओके ये है, ठीक है। अगर मैं इसका z-index ज्यादा रखता हूँ मोर देन द मोडाल, ठीक है, मोडाल का कितना है 1055, हम लोग रखेंगे 1100, कुछ भी ज्यादा रख देंगे हम लोग। देखो जैसा ही मैंने ये रख दिया, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये ऊपर आके बैठा है अभी मोडाल के, right. This is because it now has a more priority than the modal, right. Simple है ना, ये बहुत ज्यादा आसान सी ये चीज होती है और आप लोग इसे बड़े आसानी से एक्सप्लोर कर सकते हो। और यहाँ पर ये देखो कितनी आसान ये चीज है, राइट, मैनिपुलेट करने के लिए बहुत ज्यादा आसान ये चीज हो जाती है। तो हम लोग यहाँ पर इसे बड़े आसानी से समझ चुके हैं। अगर आपको कोई भी दिक्कत है इन चीजों को समझने में तो आप लोग वीडियो को रिवाइंड करके फिर से देख सकते हो। और मैं रिकमेंड करूंगा कि ये चीजों का आप लोग ट्राई करके देखो, समझ के देखो कि चीजें क्या हो रही है। देखो सिंपल सी बात है, एक के ऊपर एक चीजें लगने वाली है, बट कौन सबसे ऊपर होगा इसकी प्रायोरिटी डिसाइड करने के लिए हम लोग z-index का इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। बहुत सिंपल भाषा में आप लोगों को मैंने यहाँ पर चीजें बता दी है, लेकिन फिर भी आप लोग एक्सप्लोर करो चीजों को, ठीक है, ज्यादा अच्छे से क्लियरली आपको चीजें तभी समझ में आएंगी।